नमस्कार सर मैं हूँ जेपी स्टिल वर्क साप के चैनल से मैं आपके लिए जेंपल रेलिंग आपको दिखाने जा रहे हैं तो जेबर जेस्ट रेलिंग है यह रेलिंग की फिनिसिंग कैसे हो रहे हैं और किस तरह से लगा हुआ है हम आपको दिखाने जा रहे हैं देखिए आपको सामने है देखिए यह लड़का किस तरह से फिनिसिंग चालू किया है कि में कौन कौन सा मैटेरियल लगता है हम आपको दिखाने जा रहे हैं देखिए यहां पर गोली लग चुका है और सामने जो दिख रहा है एंडेड़ हिंची का पीलर है खड़ा खड़ा वाला अब जो सामने पाइप गया है यह पावनांची का पाइप है तो इस तरह से पाइप लगाया गया है चार पाइप तो यहां पर क्रोस है देखिए यहां पर भी कुछ आइडिया अपना लगाया गया है अच्छा लगे तो एक लाइक बहुत सारा अच्छरों के साथ अपना सेटिंग किये हुए हैं तो देखिए किस तरह से देखिए यह सामने से एक दम एक ब्राबर का यह पाइप क्रोस किया गया है तो दोस्तों हम ऐसे बहुत सारे आपको रेलिंग दिखाएंगे शीखने को मिलेगा आपको और लगवाने के तरी तरीके आपको मालूम पड़ जाएंगे तो देखिए हर अलग-अलग तरीके से आपको हम दिखा रहे हैं आप समझ जाएंगे किस तरह से लगाया गया है देखिए हाँ पर फिनिसिंग चालू है लड़का अपना फिनिसिंग इससे पर फिनिसिंग अपना फिनिसिंग से जाएंगे रहे हैं तो दोस्तों आप सब्थी को पता नहीं होगा किस तरह से फिनिसिंग होता है प्रिए लगता है आइकूता तो इसमिया आग पहला जो पिनिष्टिंग करने का होता है इसे पेपर मौते हैं मैट बोलते हैं तब लाइट छलता है नहीं यह पर गूली भी लगा हुआ है अरे फिनिष्टिंग किया गया है देखिए यहां पर ये जो ममझे लगाया गया है इसको एलबो बूलते हैं यहाँ पर भी फिनिसिंग अभी नहीं हुआ है देखिए यह दो इंची का भी से नीचे गया है तो इस तरह से इसे लगाया गया है तो देखिए यहाँ पर हम आपको अभी दिखाएंगे किस तरह से फिनिसिंग किया जाता है आप यह सारा सभ जो मौड है इसे अभी लाइट मार करके पाया आपको दिखाएंगे तो देखिए किस तरह से होता है तो देखिए कितनी मिहलत से कितनी आप से सोरी न्याव मारा जाता है तब जाकर फिनिसिंग होता है तो आप देखिए किस तरह से finishing किया जाता है और किस तरह से हो रहा है आपको हम दिखा रहे हैं आप भी समझ जाएंगे इस तरह से स्टेल फिनिसिंग होता है तो दोस्तों इस पर हर अलग अलग तरीके से फिनिसिंग लोग करते हैं हम आपको भी दिखाते हैं तो इस तरह से आपको फिनिसिंग अगर करते हैं तो इस तरह से फिनिसिंग करते जाएं और रेलिंग आपका हमेसे लिए चमकता रहेगा और यह जो रेलिंग है कभी भी अगर गंदा होता है तो इस पर मिट्टी का तेल लगा दीजिए एक घंटे डिड़ घंटे रहने दीए जब सुख जाए तो इस पर विरल सिमेंट आता है उसे को पाउडर बना करके कपड़े स्पोस्ट दीथी देखिए यहां पर यह अपना पूस्ट दीए हैं अभी दिखाएंगे किस तरह से चमक रहें देखिए कितना चमकने लगा आपको अच्छा लगे तो जरू लाइक करिए दोस्तों जयेंजे भारत